सला फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे क्रीम ओफ टमेटो सुप तो चलिए जट से बनाते हैं क्रीम ओफ टमेटो सुप क्रीम ओफ टमेटो सुप बनाने के लिए हमने यहाँ पे 3 बड़े टमाटर लिए है छोटा प्याज का तुकडा, तीन लसुन की कली, तीन मेरी, एक टेबल स्पून बटर, हाफ टीस्पून नमक, वन फोर टीस्पून शक्कर, वन फोर टीस्पून लाल मेर्ची पाउडर, एक टेबल स्पून कॉन फ्लोर रिया है तुप बनाने के लिए हम पहले प्याज, टमाटर, लसुन और काले मेरी बॉयल करके लेंगे बॉयल करने के लिए हमने यहाँ पे आधा कप पानी डाला है इसे हम कुकर में रखेंगे बॉल को कुकर में रखके कुकर की 3 सिटी बजने देंगे और 10 मिनिट कुकर थंडा होने देंगे कुकर थंडा होने के बाद बॉल को हमने कुकर में से बाहर निकाला है अब हम इसे 10 मिनिट थंडा होने देंगे 10 मिनिट हो चुकी है अब हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे इसकी फ्यूरी बना के लेंगे प्यूरी हमारी पीस के तयार है इसे आप हम छान लेंगे प्यूरी हमारी छान के तयार है अब हम धीमी आज पे सूप बनाने लेंगे प्यूरी में हम शक्कर डालेंगे नमक डालेंगे लाल मेची पाउडर डालेंगे सारी चीजों का अच्छी तरह मिक्स करेंगे हमने यहाँ पे कॉन फलोर की पेस्ट बना के लिए है अद्धा कप पानि में कॉन फलोर डाला है ये पेश्ट भी हम उसमें डालेंगे तीन से चार मिनिट तक इसे उबाल आने देंगे सूप हमारा तयार हो रहा है तब तक हम सूप में डालने के लिए ब्रेड के छोटी छोटी क्यूब्स बना के लेंगे ब्रेड के छोटे टुकडो को हम डीफ्राइ करके लेंगे डीफ्राइ करने के लिए तेल हमारा गरम हो चुका है उसमें हमने ये सारे ब्रेड से टुकड़े डाले है इसे golden brown होने तक सौते करेंगे सूप में डालने के लिए bread हमारे fry करके तयार है सूप हमारा बनके तयार है उपर से हम butter डालेंगे और serving ball में सौख करेंगे सूप हमारा पीने के लिए तयार है सूप में हम उपर से bread cubes डालेंगे और साथ में उपर से क्रीम डालेंगे इसे अब हम पी सकते हैं अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए